Hello guys, welcome to my channel Priti's kitchen. आज मैं बनाने वाली हूँ बेकरी स्टाइल बिस्किट और ये बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाएगी। जो लोग बिल्कुल पहली बार बनाना चाहते हैं वो इस बिस्किट को ज़रूर ट्राई करें। ये बिस्किट बहुत ही क्रिस्पी बनती है, आप इसे देख सकते हैं, बिल्कुल बेकरी स्टाइल है, तो आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए अब हम लोग बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे दो अंडा लेना है। यहाँ मैं थोड़ा सा एग यॉक निकाल के रखूँगी, इसका यूज़ मैं आपको लास्ट में बताऊँगी। अब हमें इसमें हाफ कप चीनी ऐड करना है और हाफ कप देसी घी। और अगर आप चाहें तो घी की जगह पे बटर या फिर ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। इन सबको हमें बहुत अच्छे से बीट कर लेना है। यहाँ मैं इलेक्ट्रिकल मिक्सर से कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो स्पून से भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने स्पून से मिक्स करके पहले भी बना रखा है। इसे हमें तब तक बीट करना है जब तक ये पूरा फ्लफ़ी ना हो जाए। अभी आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो गया है। बीट करने के बाद ये बिल्कुल ऐसा दिखने लगेगा। अब हमें इसमें मैदा ऐड करना है, तो मैं इसमें टोटल दो कप मैदा डालूँगी, लेकिन एक बार में हमें इसे नहीं डालना है। पहले मैं एक कप मैदा डालकर इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी, उसके बाद मैं दूसरा कप मैदा का डालूँगी। अब हम इसे स्पून से बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो हाथ से भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। अब हमें इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें मैं कोई भी दूध या फिर पानी कुछ भी ऐड नहीं करूँगी। इसे हम इसी तरह से एक अच्छा सा डो तैयार करेंगे। अब मैं इसे हाथ से गूँथ लूँगी। ये देखिए, बिस्किट के लिए अब ये डो हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हमें इसे बेल लेना है। हमें इसे थोड़ा मोटा बेल लेना है। बिस्किट का शेप बिल्कुल आप पे डिपेंड करता है, आप कैसा शेप देना चाहते हैं। मेरे पास ये कुकीज़ कटर है तो मैं इसका हेल्प ले रही हूँ।
कुछ बिस्किट को मैं स्क्वायर शेप दे रही हूँ। ये बिस्किट का डो काफ़ी सॉफ्ट होता है तो हमें इसे थोड़ी सावधानी से उठानी होती है, वरना ये टूट भी सकते हैं। यहाँ मैंने एक बेकिंग ट्रे ले रखा है, उसमें मैंने पार्चमेंट पेपर लगा रखा है ताकि वो बिस्किट नीचे से चिपके ना। पार्चमेंट पेपर ना हो तो आप सिंपल ट्रे में आप ऑयल भी ग्रीस कर सकते हैं। इन बिस्किट के ऊपर मैं एग योक मैं लगा रही हूँ। हमने स्टार्टिंग में ही वो अंडे का येलो पार्ट निकाल के रख लिया था। बेकरी वाले बिस्किट के ऊपर में जो एक गोल्डन कलर आता है वो एग योक का होता है, तो हमें इसके ऊपर एग योक लगाना है। अगर आपको मन हो तो आप लगा सकते हैं, अदरवाइज़ इसे स्किप कर सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर में वाइट तिल डाल रही हूँ। अब हमें बिस्किट को 350 डिग्री फ़ारेनहाइट में बेक करना है फॉर 20 मिनट। 20 मिनट हो चुके हैं और देखिए हमारा बिस्किट बिल्कुल तैयार हो गया है बनकर। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। Thank you for watching.